इन्डिया इन्डिया वंत्रियों के साथ किसानों की एहम बैठक भी होनी है पहली बैठक में किसान निताओं के सामने सरकार की तरफ से कुछ प्रस्ताव रखा गया था सरकार की ओर से का गया था कि एक बैठक और होनी है लेकिन अभी जो तस्वीरें दिख रही हैं जितने बॉर्डर्स हैं उन्हें एक तरह से चपपे चपपे निगरानी की जा रही है ड्रोन के जरीए भी निगरानी हो रही है यानि हर्याना पंजाब कुछ जिस तह से दिली के बॉर्डर्स जोड़ते हैं वहाँ पर इस वक्त पुलिस की तैनातिये बेरिकेडिंग कर दी गई है सभी बॉर्डर्स सील कर दिये गए हैं और सिंदू बॉर्डर पर धारा 144 भी लगा दी गई है यानि वहां से जो भी गाड़ियां गुजर रही हैं उनकी बाकाइदा चेकिंग की जा रही है तो यह तास्वीर आप देख रहे हैं बॉर्डर्स की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अलग लग बॉर्डर किस ताना से वहाँ पर चाक्चौमन इंतजामात किये गए हैं और किसानों के दिली कूच को देखते हुए कड़ी सुरक्षा के बंदोबस्त कर दिये गए हैं बेरिकेडिंग कर दिये जगा जगा पर ड्रोन के जरीय निगरानी की जा रही है यानि किसी भी तरह से ये आनोलन जो है बड़ा ना हो उसकी तैयारियां की जा रही है सरकार की तरफ से और अभी इस बीच चंडिगर्ड में किसानों के साथ एक बैठन भी होनी है और दूसी तरफ जो बॉर्डर्डर्स हैं जो पंजाब और हर्यान से जोडते हैं वहाँ पर इस वक्त कड़ी निगरानी कर दी गई है पूलिस की तैनाती है जो भी वहाँ से वहाँ निकल रहे हैं उनकी चेकिंग की जा रही है और सिंदू बॉर्डर पर सिंगू बॉर्डर जो है उस पर तारह 144 बूर्य लगा दी गई है बारिकेडों की ये लंबी कतार लगी हुई है दिल्ली और उत्रप्रदेश के बॉर्डर गाजब और बॉर्डर पर जस तरीके से किसानों ने दिल्ली कूच का खारिक्रम बनाया है उसके मद्दे नजर तमाम बॉर्डरों पर इस तरीके के तैयारिया देखने को मिल रही है गाजब और बॉर्डर की सबसे बहले तस्वीरे दिखा रहे है रोड पूरी ब्लॉक कर दी गई है यह देख रहे हैं आप दिल्ली पूलिस की बसे हैं वो लेते हुए चल रहे हैं आगे की तरह बढ़ रहे हैं तस्वीरे और दिखाते हैं कि देखें यहाँ पर CCTV लगाए गए है यह जो उपर खंबे आपको नज़र आ रहे हैं इनमें CCTV कामराज लगाए गए हैं क्योंकि गाजब और पॉइंट की जब हम बात करते हैं मेरे दो सही होगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं प्रियंका कांट पाल उसके लावा जावेद मनसूरी भी हैं प्रियंका आप घाजीपूर बॉर्डर में यह वो बॉर्डर है जहां से दिल्ली आने का सिलसला लोगों का शुरू होता है अगर वो मेरेट की तरफ से आते हैं उत्रप्रदेश के बाकी हिस्सों से अगर वो आते हैं किस तरह के इंतजाम आते हैं और आज चुकी सोंवार का दिन है दफ्तर जाने वालों की बड़ी भीड होती है उससे कैसे निप्ते की पुलिस देखिए मैं आपको तस्वीरे अपकत सबसे बहले दिखा देती हूँ गाज़ेपूर बॉर्डर जिसे हम यूपी गेट भी कहते हैं वहाँ पर देखिए किस तरीके से पुलिस के दो गाडियां उसके पीछे चार लेवल की बैरिकेडिंग और यह पूरा रास्ता ब्लॉकार जस तरफ पे हूँ यह रास्ता सर्वे दिल्ली से गाजियाबाद जाने वाला है यानि कि दिल्ली से यूपी जाने वाला है CCTV में आपको दिखाओं यह क्योंकि फ्लाइ ओवर के ऊपर जो लाइट्स लगी है उनमें यह CCTV खास पर पर लगाए गए है इसके अलाबा एक और तस्वीर देखने आप बेहद अहम है क्योंकि आप देखेंगे आगे पीछे की तरफ जहां पर आप देखेंगे हर जगे बार बैरिके cheesecake के ऐक दिल्ली से यूपी जाने की तरफ और यूपी से दिल्ली आने वाली तरफ दोनों तरफ एंटी पॉइंट्स को बंद कर दिया गया है बैरिकेट्स नजर आ रहे है गाडिया जो है यूटन लेकर वापस यूपी की तरफ जारी है जिसके वज़े से जाहिर طOR पर लोगों की परिशारी बढ़ रही है वो लोग जो सुभे स्कूल में अपने बच्चों को छोड़ने के लिए जा रहे थे वो अपनी परिशानियों को यहां हम तक भी पहुचा रहे है पंकर्च प्रशान चुरे मेरे एक और सही होगी भी घाजीपूर बॉर्डर के आसपासी मौजूद है प्रशान आपके पास क्या तस्वीरे हैं स्कूल जाने के लिए दिक्कत होगी बच्चों को उनके पैरेंट्स को उसके अलाबा जो आफिस गोर्ज हैं उनको दिक्कत हो सकती है किस प्रशान के इंतजामात किये गए क्या इस वक्त आपके पास अपनी है कि रुषान मेरी आवाज मिल रही है आपको जी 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 रुषान आप इस वक्त कहा हैं और क्या तस्वीर आप दिखा पाएंगे इस वक्त बिल्कुल देखिए हम गाज़िपूर मंडी के पास में यहा अभी प्रिकोशनरी बेरिकेटिंग कर दी गई है इस तरफ से रूट डैवर्ट हुआ है जो कल किसानों का आंदलन यहां पहुंचने की आचंका उसके मद्दे नजर अभी से पुलिस प्रशासन ने यह एतियाद बरती है और यहां पर देखिए यह जो दिल्ली की और जाने और यहां से यह इस तरफ दिल्ली में एंटर करवा पा रहा है लोग हाला कि जो स्कूल बसे से हैं या सुबह सुबह दफ्तर जाने वाले लोग हैं अब उन्हें कुछ लंबा रूट लेना पड़ रहा है लेकिन पुलिस प्रशासन के लोगों की भी आपर मौजूद गी और प्रशासन के यहां पर मौजूद है और आप देख सकते हैं दिल्ली जाने वाला है रास्ता मेरे सेयोगी अनिल दिखा रहे हैं ये रास्ता सीधे जो घाजियाबाद से दिल्ली की तरफ आता है इस रास्ते पर ये बैरिगेटिंग लगी हुई है और दिल्ली पुलिस की गा को कर सकते है क्योंकि यहां दिक्कत होने वाली है सिग्वो बॉर्डर पे हमारे सायोगी जावेद मंसूरी हमारे साथ है जावेद स्था आपके पास क्या अपडेट क्या जानता है अभी सड़ा खुली हुई जरूर है लेकिन ये जो किसानों के दिल्ली कूच की आशंका के मद्दे नजर पूरी तैयारी दिल्ली पुलिस की तरफ से की गई है मैं आपको देखिए कमांड सेंटर दिखाना चाहूंगा जो दिल्ली पुलिस ने यहाँ पर इस्टैबलिश किया है पूरा व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए क्योंकि बड़ा प्रोटेस का एलान जो है वो किसानों ने किया देखिए और उसकी तैयारिया और विज्वल समाप को दिखाते हैं यहां यह बंडल आप देखिए यह कटीने तारों के बंडल है जो की बॉर्डर पर अभी पैक होके रखे हैं लेकिन इनकी जरूरत पड़े हुआ इस पूरी सड़क पर बॉर्डर के आसपास यहां पर पुलिस की तैनाती आपको नज़र आएगी उनके कैम्स यहां पर नज़र आएंगी और आगे बाकाइदा क्रेन भी रखी हुई है तो यहां बॉर्डर पर तैयारियां की गई है अभी अगर रोड की में बात में इस सड़क पर तैयारियां यहां पर आएगीthsटे से रियंकि तैयारियां दिल्ली पूलिस की मचान देख यहां पर नज़र आएगी तो फूरी तैयारिक पूलिस पिल्कुल पूरी तैयारी पुलिस ने करके रखी है, कल को देखते हुए, आज एक तरह से रिहरसल भी पुलिस की ये है, बड़ी दिक्कत लोगों को ना हो, उसके भी इंतदामात पुलिस की तरफ से किये गए, आपको बताते हैं, किसानों के आंदोनों को देखते हुए, हर् इकते हुए, दिल्ली पुलिस पूरी तरह से मुस्ताइब है, चंडीगर, सिंगु बॉर्डर, उसके लावा 15 डिस्टिक्स ऐसे हैं, जहां पर 11-14 लगाई गई है, पूरे इंतदामात पुलिस की तरफ से कर दी गए, दिल्ली कूच पर अड़े पंजाब और हर्याना की किस किसानों को पेंशन की सुविधा मिलें, ये भी इसमें का गया है, प्रधानमंतरी फसल बीमा योजना में सुधार की मांग की जा रही है, उसके लावाद 2020 में प्रदर्शन के दौरान किसानों पर दर्श केस रद कर दिये जाएं, ये भी किसानों की मांग है, स्वामी नातन वे पुलिस की तरफ से भी पूरे इंतजाम कर दिये गए है यानि किसी भी तरह का कोई इंसिलिन ना हो उससे निपटने की तैयारी पुलिस की तरफ से की गई है रोहन से निगरानी की जा रही है और किसानों ने क्या मांगे की है वो हम आपको बता रहे है उदर दिली के सिंगू बॉर्डर पर भी किसानों को रोकने के लिए तैयारी की गई है दिली पुलिस ने यहां अस्थाई कमांड सेंटर बनाया है और कंटेनर और कंटीले तारों के जरिये पूरे के पूरे बॉर्डर को सील कर दिया गया है ये तैयारी की गई है दिल्ली फॉलिस की तरफ से हमारे तीन-तीन सयोगी हमारे साथ हैं प्रियंका जरा आपसे हम समझने की कोशिश करेंगे कि हाला कि अब कल ये अंदोलन किसानों ने बुलाया है किस तरह की तैयारी किसानों की तरफ से की गई है कितने ट्रैक्टर्स वो लाएंगे तमाम किसान नेताओं के सब्पर्ख में आप होंगी क्या कहना है उनका अपनी मांगो को लेकर आ रहे हैं वो दिल्ली देखे अब मैं किसानों की अगर बात करूँ तो बताया जा रहा था कि हजार से जादा ट्रैक्टर जो है वो तो शंबू बादर की तरफ ही चल रहे हैं और ऐसे में हम ने देखा है कि एक जगे से यह कॉल होती है और तमाम किसान यूनियन जो है इसे सारे सिमेंट बारेटेटेट्स व जिन को मशीनों के मदट से लगाय जाता है कि कि इतने भारी होते हैं कि इनको उठाना लोगों की बस की बात और गाज़ेपूर पॉइंट की अगर बात करें तो केवल यूपी से आने वाले किसान यह नहीं है अगर वेस्टर पेरिफेरल का इस्तमाल किया जाता है तो हर्याना के भी किसान जो है वो इसी रूट से यूपी में इंटर करेंगे और यही एक कारण है पंकच की आप गुड प्रिदो नहीं हो ब्तभ करते हैं और शी किलिएक कुछ टलिए आप नजब लगतारीक पी प्रीयंकर पाल भिलाल आपका वल् llegó झाल झाल